हाई प्रेंड नमस्कार देखे मेरे फोर स्वीच वाली बॉर्ड है तो इसमें एक सॉकेट है उसकी स्वीच है इसका एक स्वीच है इंडिकेटर है तिसी बॉर्ड में हम में वायरिंग करके आपको बताऊंगा किस तरह से वायरिंग की जाती है दोस्तों तो यह जो बॉर्ड है जादा तर जो इंडिकेटर से पार पता च ले आगा कि अमारे बूर्ड में करेंट है और सोकेट से जो कम करना रए लगता है दो स्का कनेक्शन केस थे कैसे वायरिंग है चीज़ को मैं इस वीडियो में बता हूँ आप लोगों को चलिए शुरू खर्ताम में वायरिंग करना देखिए दोस्तों मैंने पहले से वायर छील के रखा है आप तीनों स्विच अपना दो स्विच और इंडिकेटर की जो एक एक स्कुरू है इसको खोल लेते हैं तीसी में कनेक्ट करना है उसे देखिए मैंने तीनो स्कुरू में वायर डालके इसे कस देता हूँ केरफूर देखिए सही से चलाए गया है आप इसे टेस्टर की मदद से तीनों स्कुरू को कस लेते हैं बढ़िया से देखिए दोस्तों नट है टाइट रखिएगा ज्यादा तर लूज रहने पर क्या पावर मिलती है तो अच्छा रहेगा दोस्तों अपना स्वीच और इंडिकेटर खराब नहीं होगा तो देखिए हमारा तीनों कनेक्शन हो गया है नीचे लूप कर दिया है यहां से पावर मिल जाएगी यह देखिए एक वायर है जहां सोकेट का यल लिखा रहता है वहां पर एक छेड़ा वह अन अफ करेंगे तो पावर सोकेट को मिलेगी दोस्तों इस तरह से कस देंगे यहां से अन अफ करेंगे तमारा जो सोकेट को पावर यह से इसके माध्यम से मिल जाएगा अब यह देखिए इंडिकेटर है तो यहां न्यूटल हुए अगर इंडिकेटर चालू नहीं होगा तो इसके लिए हम ब्लेक वायर रखते हैं और इसे उपर कनेट करेंगे जिससे हमारे इंडिकेटर को न्यूटल मिलेगा और इंडिकेटर चालू रहेगा दोस्तों तो देखिए एक छेड़ा रखके हमें टेस्टर की मदद से अच्छे से टाइट कर लेते हैं अब दूसरा छ जुद्ध करेंगे तो वहां पर न्यूटल बाहरत लाने के लिए एक वायर लेंगे और इसे भी इसके साथ लूप करके हम सुप्रोड में जो इहनलिका हुआ है न्यूटर वहां पर कनेट करेंगे जिससे हमारे इंडिकेटर भी चालू हो जाएगा न्यूट रहेगा उसे ह एक तो धिमारा तो नेट को खोल कि हम बलेक वायर को सदेते के इसके इसके अंदर जूसी नूटर मिन्यटास मिन जाए गा की अच्की खिस्जे कर देखे कहले के सबस्क्राइब गर समय ध्रस्ट से जायेगा इंडिकेटर जाएगगा तीनों again रहेगा यह देखिए हाँ से नूटल मिलेगा तो हमारे इंडिकेटर चालू हो जाएगा यहाँ से नूटल आएगा यहाँ से पाउर सकत को मिल जाएगा अब इसमें होल्डर का connection करके मैं आप लोग को चालू करके दिखाता किस तरह से काम करता है दोस्तों है अधेकि में ब्लुडर लिया है वाई है जूड़ा हुआ है अब इसे में कनेक्शन करके आप लोग को दिखाता हूँ देखिए Black वायर ए रेड़ वायर भी है थो हम पहले lucky रेड़ वायर को सीच में लगा के दिखाता हूं आप लोगों देखिए यह पहले स्विच को उपर लगा देंगे इसके इस तरह से तो जैसे यहां से इसे पावर मिल जाएगा उन अफ करेंगे तो आद दूसरा जो नूटल जो है यही अपना इंडिकेटर को उपर जो पॉइंट है नूटल वहां पर लगा दे करेंगे जहां से इसको भी नूटल मिल जाएगा अच्छे से कर दीजिए इस पार्क नहीं होना चाहिए देखिए अपना होल्ड का कर दिया हमें ने यह देखिए इस तरह से है अब देखिए मैं इसको चालू करके आप लोगों दिखाता हूं देखिए अपना इंडिकेटर चालू है अभी बटन चालू करेंगे तो बलब भी चालू होगा दोस्तों अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना हमें फूल सपोर्ट करिए दोस्तों अपना प्यार दीजिए गा तो देखिए यहां सा कोकेट भी चालू हो रहा है हमारे बलब भी चालू है इंडिकेटर भी सब चालू हो थैंक्यू